Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti Aum Shanti Sangam Yuga पर हम सभी ब्रह्मावत सोकु जो कुछ मिला है वो चारू युगों में अन किशी को नहीं मिलता चाहे सत्युक के देवी देवता हों, विश्व महाराजन हों या द्वापर युग के अन कोई सम्राठ हम सब को इन सब से कहीं ज़्यादा प्राप्तिया हुई हैं अगर हम अपनी प्राप्तियों को याद रखें, तो सारा दिन खुशियों में जूमते रहेंगे मन अंदर से गाता रहेगा, वहा मेरे जैसा कोई नहीं पाना था सो पालिया, अब काम क्या बाकी रहा सोचो अपनी प्राप्तियों पर एक नजर डालो और अपने पास्ट को एक बार निहारो कितना सुन्दर था वो दिन, जब तुम प्रभु के द्वार पर आये थे जब उसका सत्ग्यान तुम्हें मिला था, जब उससे तुम्हारा मिलन हुआ था कितना खुशियों से भर गया था ये जीवन, मन अनंद में जूम उठाता वहा जनम जनम की च्छापूरी हो गई, जनम जनम की भकती का फल मिला, और फिर दोर प्रारंब हुआ, अनेक प्राप्तियों का सत्यान ने हमारे जनम जनम की गुथियां सुल्जा दी, हमारे जीवन में खुशियों के द्वार खुल गए, श्यानती का मार्ग मिल गया, प्रेम आ गया, एक विशेष तरह की दिव्यन उभूते जीवन में प्रारंब हो गई, रोजयोग अभ्यास होने लगा, प्रभु मिलन होने प्रदान और शक्तियां मिलने लगी, एक सुंदर परिवार मिला, जो देव कुल की आत्में थी, वो इखटी होने लगी, और एक निश्चल निर्मल प्रेम का आदान प्रदान हुआ, कितनी प्राप्तियां होई हैं हम सब को, खोया हुआ स्वराज, हमारे द्वार पर आने लगा, हमें एक लक्स मिल गया, तुमने अपना जो स्वराज खोया था, वो अब पाने का समय आ गया है, भगवान की गाइडेंस में हम चलने लगे, ये तो हुई यहां की प्राप्ति, लेकिन वो प्राप्तियां तो और भी सुंदर रही हरेक की, जो हरेक को योग युक्त ह कोने पर सुंदर अनुभव प्राप्त हुए, किसी को कैसा अनुभव, किसी को कैसा अनुभव, किसी को बाबा के विन्विन्तर है के साक्सातकार, किसी को दुखों से मुक्ती, किसी को समस्याओं का समधान मिला, किसी के सामने बाबा कर खड़ा हो गया, मैं तुमारे साथ किसी की उसने सारी चिंताएं और वो ज़ड़ ली तो जरा कंभीर होकर संगम युक की प्राप्तियों पर एक नजर डालें प्राप्ति इस्मर्ति स्वरूप हो जाएं तो जब प्राप्तियां बहुत होती हैं तो मन खुशियों में जूमता रहता है साथी साथ हम याद रखें चहां निश्चे है वहीं विजय है निश्चे मनुस को निश्चिंत भी करती है और निश्चे मनुस को विजय भी दिलाती है हर चीज में निश्चे आप स्टूडेंट हैं तो एक्जाम के रिजल्ट में आपका निश्चे होना चाहिए स्वयम में निश्चे ह होना चाहिए, हम ये कारिय करेंगे ही, हमें इसमें सफलता मिलेगी ही, भगवान हमारा साथ ही है, हमें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोख सकेगा, इसमें बहुत जदन निष्चे की ज़ुरत होती है. आप कारोबार में भी हैं, उसमें भी निश्च हो, इतना हमें मिलेगा ही, हमारा कारोबार ऐसा सुन्दत चलेगा ही, सफलता हमें प्राप्त होगी ही, ऐसा निश्च हमारी विजय को बिल्कुल सरल कर देता है, निश्च के वाइब्रेशन सी, हमें विजय की ओर ले चलते हैं, चाहे विजय माया पर हो, क्रोध पर हो, काम पर हो हमारी विजय निश्यत है, मैं विजय रतन हूँ ऐसी आज सारा दिन इसमर्ति रखेंगे मैं कल्प कल्प की विजय आत्मा हूँ अने एक बार मैंने इस माया को जीता है इन विघन समस्यां को पार किया हजारो बार, लाखो बार, करोडो बार अब भी मुझे ही पार कर लेना है ये तो जस निमित हात बढ़ाना है कदम बढ़ाने है मेरी विजय तो होनी निश्यत ही है और अभ्यास करेंगे मैं फरिष्ता हूँ कमल आसन पर विराजमान हूँ पवित्रता का फरिष्ता हूँ मेरे अंग-अंग से पवित्र के ने फैल रही है बस सारा दिन खाते पीते नाते दोते करम करते फरिष्ते स्वरूप की स्मर्ती प्रेक्टिस और मैं विजय रतन हूँ ये स्वमान याद करेंगे आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम श्यांती